नमस्कार दोस्तों, good morning crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे एलटी कला के कोर्ट केस के बारे में। एलटी कला की कोर्ट केस की सुनवाई दोस्तों काफ़ी समय से चल रही है और कल भी दोस्तों महत्वपूर्ण सुनवाई थी। इसमें दोस्तों क्या डिसीजन निकल के आया है और आखिरकार कब तक रिजल्ट आ सकता है, इसके बारे में दोस्तों जानेंगे, क्योंकि बहुत से प्रश्न आप लोगों के द्वारा एलटी आर्ट को लेकर पूछे जाते हैं, क्योंकि एलटी कला का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, योग्यता के मामला अभी तक सुलझा नहीं है, तो बीएड और नॉन बीएड वाले आमने सामने हैं। तो फिलहाल अभी दोस्तों क्या अपडेट आई है इसके बारे में जानेंगे। और आज दोस्तों शिक्षा मंत्री बांटने वाले हैं एलटी चयनितों को नियुक्ति पत्र। पहले चरण में कुछ नियुक्ति पत्र बांटे गए थे और आज भी दोस्तों कुछ एलटी चयनितों को नियुक्ति पत्र मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे भाई एलटी आर्ट के कोर्ट केस को लेकर क्या अपडेट चल रही है। ये दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है हाई कोर्ट ऑफ उत्तराखंड की। आपने दोस्तों यहाँ पर जाना, आप दोस्तों यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर केस स्टेटस में दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो ये दोस्तों आपको एक दूसरी साइट में लेकर जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपने देखना है जो केस स्टेटस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये केस नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर दोस्तों आपने क्लिक करना है और ये दोस्तों यहाँ पर आपको ले जाएगा ई कोर्ट्स में। यहाँ पर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, जितने भी केसेस हैं उसके बारे में दोस्तों जान सकते हैं, उसकी डिटेल के बारे में जान सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं टाइप करूँगा, देखिए ये जो आपका केस है ये आपका स्पेशल केस चल रहा है, एसपीए के अंदर दोस्तों ये आएगा। तो मैं यहाँ पर फिलहाल दोस्तों जब चीज़ें हैं आप इसको खुद भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर फटाफट से मैं इसको फिल करता हूँ। यहाँ पर देखिए क्या क्या आएगा। सबसे पहले तो ये आपकी स्पेशल अपील है, इसमें आएगा केस नंबर दोस्तों आपका है, कई सारे वैसे केसेस चल रहे हैं लेकिन फिलहाल अभी जो मैं डालूंगा वो आपका सेवेंटी एट और ईयर है आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। और यहाँ पर दोस्तों जो कैप्चा कोड है इसको आप डाल दीजिए, यह है C B D F U. Okay, तो फिर गो में क्लिक कर देंगे तो ये दोस्तों आपके सामने एक केस खुल के आ जाएगा। देखिए S P A seventy eight two thousand twenty two Pushpa versus state of Uttarakhand. ठीक है, इस पे दोस्तों फिलहाल हम देखेंगे तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो पूरी डिटेल आपके सामने यहाँ पर खुल के आ गई है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर चला गया है कि भैया जो फर्स्ट हियरिंग डेट है वो तो लिखी है, लेकिन नेक्स्ट हियरिंग डेट दोस्तों यहाँ पर लिखी गई है बाईस मार्च दो हज़ार तेईस। ओके, तो बाईस मार्च दो हज़ार तेईस को दोस्तों आपका ये अगली सुनवाई यहाँ पर होनी तय हुई है। हालांकि इसमें काफ़ी कयास लगाए जा रहे हैं कि जो आपका रिजल्ट दोस्तों जल्दी ही आने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पर फाइनल डिसीजन दोस्तों जल्दी आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों एक इंपॉर्टेंट डिसीजन दोस्तों निकल के आया है। कल दोस्तों इसमें सुनवाई हुई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 22 फरवरी 2023 की डेट है तो उसमें दोस्तों एक ऑर्डर निकल के आया है। इस ऑर्डर को दोस्तों जानेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कोर्ट और जज ऑर्डर दोस्तों निकला है 22 दो 2023 का। ये एल टी आठ में दोस्तों एक फ़िलहाल अभी एक ऑर्डर निकला है। और ये देखिए कौन कौन सी है, देखिए स्पेशल एप्लीकेशन चल रही है सेवेंटी एट दो हज़ार बाईस, इसके अलावा है एक सौ पाँच दो हज़ार बाईस, इसके अलावा रिट पिटीशन आपकी बेंच में जो स्पेशल बेंच में सुनवाई हो रही है दो हज़ार तेरह, दो सौ तेरह दो हज़ार बाईस और इसके अलावा छः सौ इकहत्तर दो हज़ार बाईस। ये दोस्तों जो मामले हैं सारे के सारे एल टी आठ से लेकर जुड़े हुए हैं। तो इनके द्वारा देखिए क्या क्या दिया गया है। इसमें देख लीजिए अभिलाष नैनवाल हैं जो कि लर्न काउंसिल हैं फॉर the S P A अठहत्तर यानी पुष्पा वाले केस में। डॉक्टर कार्तिकेय हरि गुप्ता हैं जो कि वकील हैं, एडवोकेट हैं एस पी एक सौ पाँच वाले में। इसके अलावा रविशंकर कांडपाल हैं जो कि आपके पिटिशनर हैं S B W P S B छः सौ इकहत्तर दो हज़ार बाईस इनके वकील ये हैं। और इसके अलावा जो सी एस रावत हैं ये तो इस समय पर सी एस सी हैं, उत्तराखंड के चीफ स्टैंडिंग काउंसिल हैं मिस्टर योगेश पचोलिया हैं जो कि learn counsel for the N C T. देखिए यहाँ पर एन सी टी का भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, अब इसके बारे में दोस्तों आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो ये केस चल रहा है दोस्तों यहाँ पर योग्यता का केस है, क्योंकि इस केस में क्या हुआ है कि जो नॉन बीएड वाले हैं उनको भी यूके ट्रिपल एस सी ने अलाउ किया था इस फॉर्म को भरने के लिए और इन्होंने फ़िलहाल एग्ज़ाम भी दे दिया। अब इसमें क्या है कि जो बीएड जिन्होंने एल टी आठ वालों की बात चल रही है, तो जिन्होंने बीएड किया हुआ है उन लोगों ने इसके खिलाफ यहाँ पर रिट दाखिल की है उत्तराखंड उच्च न्यायालय में। और उनका ये मानना है कि जब शिक्षा जो सेवा नियमावली बनी हुई है उत्तराखंड एल टी संवर्ग की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर साफ साफ है कि एल टी आठ वालों के लिए बी एड करना भी अनिवार्य है। तो ऐसे में यूके ट्रिपल एस सी ने कैसे जो नॉन बी एड वाले हैं उनको एग्ज़ाम में अलाउ कर दिया। ओके, तो इस कारण से ही दोस्तों यहाँ पर फ़िलहाल ये योग्यता का विवाद छिड़ा हुआ है। और अभी फ़िलहाल सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि नॉन बीएड वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं उन्होंने एग्ज़ाम दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या था कि जो एनसीटी है उसको भी दोस्तों यहाँ पर अपनी तरफ से काउंटर एफिडेविट दाखिल करने के लिए कहा गया था, क्योंकि जो एनसीटी भी हो, एनसीटी ही होता है, मतलब आप जानते हैं national council for teacher education, दोस्तों यही क्या करता है, टीचर्स की योग्यता को निर्धारित करता है, चाहे आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हो चाहे आप lecturer बनना चाहते हो। तो एक्चुअली एनसीटी को ये पूछा गया था कि भाई ये जो एल टी आठ है उसकी योग्यता क्या है, कहीं इसमें कोई बदलाव तो नहीं किया गया है। और इसीलिए जो एनसीटी था, एनसीटी को दोस्तों काउंटर एफिडेविट दाखिल करना था 22 तक, ओके, यानी 22 फरवरी तक करना था और इसकी फाइनल हियरिंग दोस्तों होने वाली थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है learn counsel for the NCT submit that the counter affidavit has been prepared. और जो वकील हैं एनसीटी के उन्होंने ये कहा है कि भैया जो काउंटर एफिडेविट है वो तैयार हो चुका है और उसकी सॉफ्ट कॉपी को फाइल्ड कर दिया गया है। सॉफ्ट कॉपी अभी फाइल कर दी गई है, लेकिन अभी हार्ड कॉपी शायद फाइल नहीं की गई है, तो हार्ड कॉपी को भी फाइल कर दिया जाएगा। अब जो दोस्तों जो एपिलेटेंट है, मतलब कि जिन्होंने अभी फ़िलहाल जिन्होंने केस किया है, वो क्या कर सकते हैं, एस एन मतलब कि जो एफिडेविट जो इन्होंने काउंटर एफिडेविट जो फाइल किया है तब तक उस पर रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, यानी कि कोई भी प्रतिक्रिया देना चाहे या उसके खिलाफ कोई भी एप्लीकेशन लिखना चाहे, कुछ भी लिखना चाहे तो उनको नेक्स्ट डेट तक का समय दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों यही चीज़ लिखी गई है और इसके अलावा एक इंटरवेंशन एप्लीकेशन भी डाली है। इंटरवेंशन समझते हैं कि भाई हस्तक्षेप टाइप के, तो यहाँ पर जो मिस्टर डी के जोशी है इन्होंने क्या है application seeks leaves to the intervention in the matter. इसमें एक और इंटरवेंशन मतलब कि कुछ मामले में कुछ और ये इंटरवेंशन चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर ये साफ साफ लिखा गया है counsel for the appellant has not oppose the application, the same is accordingly allowed. यानी कहने का मतलब है कि ये भी चाहते हैं कि इस मैटर में अपना कुछ टांग घुसेड़ना चाहते हैं। तो ये जो काउंसिल है मतलब कि जो, जो हमारे जो मतलब जो वादी हैं जिन्होंने कोर्ट केस किया है उनके जो वकील हैं उन्होंने इस पर कोई भी अपोज नहीं किया है, तो उनको भी अलाउ किया जाता है कि वो भी इस मामले में अपना कुछ डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि जो केस है ये 22 मार्च 2023 को फिलहाल दोस्तों चला गया है, ठीक है। और इंटरिम ऑर्डर टू कंटिन्यू, कोई इंटरिम अंतरिम अभी आदेश कुछ हुआ है इसमें, अभी मुझे भी इसके बारे में नहीं है, तो फिलहाल वो कंटिन्यू रहेगा। अब हो सकता है कि जो अंतरिम आदेश है वो दोस्तों अभी सुरक्षित रख लिया गया हो, ठीक है। तो इसमें दोस्तों फिलहाल अभी यही मामला चलता है कि फिलहाल एनसीटीई ने, जो कि कोर्ट ने हाई उत्तराखंड हाई कोर्ट ने डिमांड की थी एनसीटीई से कि आप जो नॉर्म्स हैं उनके उनको लेकर आएँ, जो कि अध्यापक की जो भी आपकी नियमावली है उनको लेकर आएँ और हमें बताएँ कि भाई एल टी आर्ट की योग्यता क्या है, कहीं इसमें कोई चेंजेस तो नहीं हुए हैं। और मेरे एन सी टी ने दोस्तों अपना काउंटर एफिडेविट दाखिल कर लिया है और उसके लिए उन्होंने अभी सॉफ्ट कॉपी के रूप में दाखिल किया है, हार्ड कॉपी के रूप में दाखिल नहीं किया है। तब तक के लिए जो आपके जो वादी हैं जिन्होंने कोर्ट केस किया है उनको समय दिया गया है एक महीने का कि आप इस दौरान अगर कुछ डालना चाहते हैं या फिर अगर आप इस एफिडेविट के अगेंस्ट में कुछ लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। इसके अलावा एक और इंटरवेंशन एप्लीकेशन को मंजूर किया गया है और इसमें जो वकील हैं उसने कोई भी अपोज नहीं किया है। दोस्तों ये साफ-साफ इस ऑर्डर से समझ में आता है। और फिलहाल कोई इंटरिम ऑर्डर दोस्तों फिलहाल दे दिया गया है और वो इंटरिम ऑर्डर कंटिन्यू रहेगा अनटिल नेक्स्ट हियरिंग, यानी कि जो नेक्स्ट हियरिंग कब होने वाली है, 22 मार्च 2023 को होने वाली है। तो उसमें दोस्तों ये फिलहाल यहाँ पर दोस्तों ये, ये यहाँ पर से तस्वीर साफ निकल के, निकल के आ रही है, ठीक है ना। तो 22 मार्च को देखा जाएगा कि भैया अब आपका क्या होता है। वैसे जनरली हमारी राय यही है कि 22 मार्च को दोस्तों इसका फाइनल डिसीजन आ जाएगा, क्योंकि कयास ये लगाए जा रहे थे कि फरवरी में दोस्तों इसका फाइनल डिसीजन आ जाएगा, लेकिन फिलहाल लगता है कि 22 मार्च 2023 तक इसका फाइनल डिसीजन आ जाएगा। अभी किसके पक्ष में आएगा ये तो अभी कहना पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिलहाल ये है कि रिजल्ट दोस्तों जल्दी ही निकलेगा, ऑर्डर निकलेगा तो रिजल्ट निकलेगा। अब जो भी है रिजल्ट इसका निकलना चाहिए, क्योंकि काफ़ी समय से भर्ती लटकी हुई है, जबकि बाकी जो एलटी कैंडिडेट्स हैं उनको तो ज्वाइनिंग मिलनी भी स्टार्ट हो गई है।
अब दोस्तों हम बात करेंगे एलटी ज्वाइनिंग की। कुमाऊं के दुर्गम अति दुर्गम विद्यालय को शिक्षक मिलेंगे। शिक्षा मंत्री आज बांटेंगे एलटी गणित के छिहत्तर शिक्षकों को नियुक्ति पत्र। पहले चरण में 16 एलटी शिक्षकों को अपॉइंटमेंट लेटर सौंपे गए थे। तो कुमाऊं मंडल में दुर्गम अति दुर्गम माध्यमिक विद्यालयों के रिक्त पदों में शिक्षकों की तैनाती होने लग गई है। कुमाऊं मंडल अपर शिक्षा निदेशक कार्यालय की ओर से पहले चरण में 16 एलटी शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए थे। अब गुरुवार को शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के हाथों एलटी गणित के 78 चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। और कुमाऊं में अब तक एलटी चयनित साढ़े तीन सौ शिक्षकों की सूची एडी ऑफिस को प्राप्त हो गई है, यहाँ पर देख सकते हैं। और कुमाऊं के अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक लीलाधर व्यास के अनुसार मंडल में एलटी शिक्षकों के रिक्त 759 पदों का अधियाचन भेजा गया था और अब तक साढ़े तीन सौ चयनित अभ्यर्थियों की सूची प्राप्त हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए साढ़े तीन सौ लोगों की अभी तक फ़िलहाल लिस्ट जारी पता मतलब पहुँच चुकी है। कल भी दोस्तों मैंने आपको लिस्ट दिखाई थी जिसमें कि यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा संस्तुति दी गई थी, उसमें एल टी फिजिकल एजुकेशन था, इसके अलावा व्यायाम फिजिकल एजुकेशन के अलावा एल टी साइंस था, एल टी अंग्रेजी था, तो उनकी लिस्ट दोस्तों भेजी गई थी। तो कल की वीडियो जरूर देख लेना, कल की वीडियो में सारी लिस्ट मैंने दिखाई थी कि कितने अभ्यर्थियों को भेजा गया फिलहाल, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ भी दोस्तों यहाँ पर लिखी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट यही स्टेप है कि गणित विषय के तिरानवे चयनित अभ्यर्थियों की सूची मिली है, इनमें से आठ चयनित अभ्यर्थियों की डिग्रियों पर संदेह है। क्योंकि दोस्तों मैंने पहले बोला कि यूके ट्रिपल एस ने साफ साफ लिखा था कि भैया इनकी जो डिग्री है इनके प्रमाण पत्र की वैलिडिटी भी अपने स्तर से जरूर कराएं और संबंधित विश्वविद्यालय को सत्यापन के लिए भेजा गया है। व्यायाम विषय के अभ्यर्थियों के लिए अभिलेख सत्यापन 25 फरवरी को, अंग्रेजी के तिरानवे अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन 3 मार्च को, विज्ञान के 97 अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन 27 फेब को होगा। इसके अलावा गृह विज्ञान, वाणिज्य, संस्कृत व अन्य विषयों के चयनित अभ्यर्थियों का सत्यापन होना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गृह विज्ञान, वाणिज्य और संस्कृत के अन्य अभ्यर्थियों का सत्यापन होना। उन्होंने कहा कि गुरुवार को जीजीआईसी में शिक्षा मंत्री के हाथों नियुक्ति पत्र देने के आयोजन की तैयारी पूरी हो चुकी है। तो जितने भी एलटी गणित के दोस्तों शिक्षक हैं इनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.